Hello friends, Manat's Academy में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम ahmedabad botad line के आमान परिवर्तन की अपडेट देखेंगे। तो पाँच साल पहले इस रेलवे लाइन के आमान परिवर्तन का कार्य शुरू हुआ था, जिसमें sabarmati डी कैबिन से लेकर botad जंक्शन तक के ट्रैक का करीब एक सौ छियासठ किलोमीटर लंबे रेलखंड में ब्रॉडगेज की पटरियां बिछाने का काम जोरों शोरों से चलने लगा। फिर खंड दर खंड का काम पूरा करके CRS निरीक्षण पूर्ण किया। अभी हाल ही में गए साल नवंबर में ही इस रेलखंड का अंतिम निरीक्षण हुआ था और अधिकारियों ने ट्रैक को सही पाया और ट्रेन संचालन के लिए अनुमति प्रदान की, जिसके फलस्वरूप उस दिन से लेकर आज तक मालगाड़ियों का संचालन निरंतर हो रहा है। लेकिन CRS निरीक्षण के कई दिनों बाद भी यात्री गाड़ी का कोई अता पता नहीं था, जिससे इस इलाके के यात्रियों में काफ़ी आक्रोश उमड़ पड़ा, जिसको मद्देनज़र रखते हुए सरकार ने अंततः ahmedabad botad रेलखंड पर यात्री गाड़ी चलाने का निर्णय लिया और जून 18 तारीख को इस रेलखंड की पहली यात्री गाड़ी को हरी झंडी दिखाई। वैसे कहा जाए तो दो गाड़ियों को हरी झंडी दिखाई गई है, एक Gandhigram स्टेशन से और दूसरी botad जंक्शन से। दोनों ही गंतव्य स्टेशनों पर उद्घाटन समारोह रखा गया, जहां संबंधित अधिकारियों ने भाग लेकर दुल्हन की तरह सजी हुई ट्रेन का शुभारंभ किया। वहां उपस्थित क्षेत्रीय लोगों में भी एक अलग ही उमंग और उत्साह दिखाई पड़ा, क्योंकि पाँच साल बाद जाके एक यात्री गाड़ी इस रेलखंड पर चलने जा रही थी। भारत माता के जयकारे के संग दोनों ही ट्रेनें अपने पहले सफ़र पर निकल पड़ी। रास्ते में आने वाले हर स्टेशन पर स्थानीय लोगों ने इन ट्रेनों का पूरे उल्लास से स्वागत किया और अच्छे तरीके से पूरे ट्रेन का अवलोकन कर अपने हृदय को तृप्त किया। अब जहां तक इन ट्रेनों की टाइम टेबल की बात करें तो Gandhigram botad एक्सप्रेस सुबह छः पचपन को Gandhigram स्टेशन से शुरू होती है, फिर दस पचपन को botad जंक्शन पहुंच जाती है। शाम को यही ट्रेन पाँच दस को botad जंक्शन से रवाना होकर रात नौ बजे Gandhigram पहुंच जाती है। एक और ट्रेन सुबह छः बजे botad जंक्शन से रवाना होकर साढ़े नौ बजे Gandhigram पहुंचती है। बाद में शाम छः बजे ये ट्रेन Gandhigram से उपड़कर रात को तकरीबन दस बजे botad जंक्शन पहुंच जाती है। फिलहाल तो सिर्फ दो passenger train ही चलेंगी, लेकिन अधिकारियों का कहना है कि जल्द ही bhavnagar तक संचालन शुरू कर दिया जाएगा। वैसे इस रेलखंड के खुलने से यहाँ के लोगों को आने जाने के लिए एक और विकल्प मिल गया है। अब ahmedabad जाने के लिए इन लोगों को दूर दूर स्थित स्टेशनों तक नहीं जाना पड़ेगा। नज़दीकी स्टेशनों से ही कम समय में ये लोग अब यात्रा कर सकते हैं। और तो और botad से ahmedabad के लिए एक नया रूट मिल गया है, जो कि सुरेंद्र नगर वाले रूट से 35 किलोमीटर कम दूरी का है, जिससे यात्रियों का समय भी बचेगा और लंबे रूट वाली ट्रेनों को एक बाईपास भी मिल जाएगा।
कुछ लोगों का कहना है कि ट्रेन को Gandhigram स्टेशन से Ahmedabad जंक्शन तक विस्तारित कर दिया जाए तो ज़्यादा सहूलियत होगी, लेकिन इस पर अधिकारियों ने कहा कि Ahmedabad जंक्शन तक जाने में कई सारे बिजी रेलवे फाटक मौजूद हैं, जहां पर ट्रैफिक की समस्याओं को ना बढ़ाते हुए ट्रेन को Gandhigram स्टेशन तक ही टर्मिनेट किया जा रहा है। अब जहां तक ट्रेन के किराए की बात की जाए तो इसके जनरल कोच का किराया Gandhigram से botad जंक्शन के लिए सत्तर रुपये रखा गया है और केवल चार घंटे में एक यात्री botad जंक्शन और Gandhigram के बीच यात्रा कर सकता है। इसलिए अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस ट्रेन में यात्रा करने लगेंगे तो जल्द ही रेलवे इस रूट पर अन्य ट्रेनों का भी संचार शुरू कर देगा। चलिए फिर आज के लिए इतना ही अपडेट देना था और इस ट्रेन का लाभ बहुत सारे लोगों को मिल सके उसके लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट्स में अपने ज़रूरतमंद ट्रेनें जो कि इस रूट पर चलाई जा सके उनके नाम लिखें। अगले वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।